Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको अस्तर वाले बेल्ट ब्लाउज़ की कटिंग करना बताऊंगी बहुत ही आसानी से। इसके पहले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इसके लिए ये हमने ब्लाउज़ पीस लिया है और ये हमने एक मीटर लाइनिंग फैब्रिक लिया है। तो सबसे पहले हमने फैब्रिक को डबल में रखा है। सबसे पहले हमें बैक का पार्ट कट करना है। अभी लेंथ लेंगे ब्लाउज़ की, तो ब्लाउज़ की रेडी लेंथ है फोर्टीन इंच, उसमें एक इंच मार्जिन लेंगे तो फिफ्टीन इंच पे निशान लगा लेंगे। यहाँ पर स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेंगे। अभी हम शोल्डर लेंगे तो यहाँ पर बैक नेक डीप दस इंच का है, तो दस इंच के लिए हमें यहाँ पर शोल्डर कम करना होगा। तो यहाँ पे नॉर्मली मैं शोल्डर ब्लाउज़ के लिए सिक्स इंच लेती हूँ, तो यहाँ पर हम साढ़े पाँच इंच शोल्डर ले लेंगे, हाफ इंच कम कर लेंगे। अभी आर्म होल ले लेंगे तो आर्म होल मैं ले रही हूँ सिक्स इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी यहाँ पर हम चेस्ट साइज़ लेंगे तो चेस्ट है थर्टी फोर इंच, उसको फोर से डिवाइड करना है तो वो आ जाता है साढ़े आठ इंच। तो यहाँ पर हम चेस्ट ले लेंगे साढ़े आठ इंच। तो यहाँ पे साढ़े आठ इंच पे हमें निशान लगा लेना है। अभी यहाँ पर हम कमर लेंगे तो कमर है ट्वेंटी एट इंच, तो ट्वेंटी एट को फोर से डिवाइड करना है तो वो आ जाता है सेवन इंच, सात इंच। तो यहाँ पर सात इंच पे निशान लगाएंगे। प्लस यहाँ पर देखिए हमें एक इंच एक्स्ट्रा लेना होगा क्योंकि बैक पार्ट में हमारी एक इंच की डार्ट आएगी, तो एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे और इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। तो ये एक इंच हमने बैक पार्ट के डार्ट के लिए लिया है। अभी हम यहाँ से दो इंच का मार्जिन ले लेंगे। साइड में आप डेढ़ इंच का मार्जिन भी रख सकते हैं। अभी इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ेंगे। अभी हमें आर्म होल ड्रा करना है तो यहाँ से हम वन इंच पे मार्क करेंगे और इस तरह से गोलाई का शेप देंगे। अभी हमें नेक की मार्किंग करनी है तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ ढाई इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ टेन इंच बैक के लिए। यहाँ पर भी हम ढाई इंच ले लेंगे और यहाँ पर स्ट्रेट लाइन ड्रा करेंगे। उसके बाद हम राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे बैक नेक के लिए।
अभी डार्ट के लिए निशान लगाएंगे तो यहाँ से हम 3.5 इंच पे निशान लगाएंगे। उसके बाद ऊपर की तरफ हम लेंथ लेंगे डार्ट की 4 इंच स्टैंडर्ड साइज़। उसके बाद यहाँ से हमें हाफ हाफ इंच दोनों तरफ मार्क करना है, तो ये हमारी 1 इंच की डार्ट हो जाएगी। अब यहाँ पर हमें इसको तिरछा जोड़ देना है। अभी हमें बैक पार्ट की कटिंग कर लेनी है। तो इस तरह से हमने बैक पार्ट की कटिंग कर ली है। अभी फ्रंट पार्ट की कटिंग करनी है तो फैब्रिक को हम इस तरह से डबल में ही रखेंगे। यहाँ पर ये टू फोल्ड हम थोड़ा सा और बढ़ा लेंगे। अभी हमें बैक पार्ट को इसके ऊपर रखना है, नीचे से 1 इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक छोड़ना है, उसके बाद ही इसको रखना है। उसके बाद हमें शोल्डर लाइन जैसा है वैसा ही मार्क करना है और आर्म होल को भी जैसा है वैसा ही मार्क कर लेना है। और यहाँ से देखिए 1 इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है क्योंकि हमें योक पट्टी इसी में मार्क करनी है और कट करनी है, तो वापस योक पट्टी को अटैच करने के लिए हमें 1 इंच का मार्जिन लगेगा, इसके लिए हमने 1 इंच एक्स्ट्रा लिया है। अभी साइड में भी 1 इंच एक्स्ट्रा लेंगे क्योंकि आर्म होल की तरफ हमारी प्लेट आएगी। और यहाँ पर साइड में भी हम 1 इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे क्योंकि यहाँ पर भी हमारी एक प्लेट आती है साइड में, तो वहाँ पे फैब्रिक कम पड़ेगा, इसके लिए हम यहाँ पे भी 1 इंच बढ़ाना है इस तरह से देखिए। और अभी इन दोनों पॉइंट्स को हम जोड़ देंगे। अभी बैक पार्ट को हटा देंगे। अभी फ्रंट नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक डीप मैं ले रही हूँ 6 इंच और नेक विड्थ जितनी है उतनी ही लेनी है। यहाँ पर हम 2.5 इंच लेंगे नेक विड्थ। उसके बाद एक बॉक्स बना के राउंड शेप ड्रॉ करेंगे। अभी फ्रंट आर्महोल भी हाफ इंच अंदर से इस तरह से मार्क कर लेंगे। अभी हमें बेल्ट के लिए निशान लगाना है योक पट्टी के लिए। तो योक पट्टी हमारी 2 इंच की रेडी होगी, तो यहाँ पर हम 3 इंच पे निशान लगा लेंगे। उसके बाद यहाँ पर स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेंगे। अभी यहाँ से हम 1 इंच ऊपर की तरफ मार्क करेंगे, जहाँ पर नेक है वहीं से 1 इंच ऊपर की तरफ मार्क करना है और इस तरह से राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। तो ये हमारे बेल्ट की योक पट्टी की मार्किंग हो गई है।
अभी हम डार्ट के लिए निशान लगाएंगे। तो यहाँ से हम फोर इंच पे निशान लगा लेंगे। हेवी साइज़ के लिए आपको फोर पॉइंट फाइव इंच लेना है। और यहाँ से हम ढाई इंच पे निशान लगा लेंगे। सभी साइज़ के लिए ढाई इंच ले लेना है। तो यहाँ पर हमें एक पॉइंट मिल गया है डार्ट का। अभी बाकी तीन पॉइंट हम इसी के ऊपर से लगा लेंगे। तो इस तरह से इंची टेप को तिरछा करेंगे और यहाँ से हम डेढ़ इंच पे निशान लगा लेंगे। उसके बाद फिर से यहाँ से इंची टेप को घुमाते हुए फिर से डेढ़ इंच पे निशान लगाएंगे। उसके बाद फिर से यहाँ पर इसको घुमाते हुए डेढ़ इंच पे निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पर किस साइज़ के लिए कितना लेना है ये मैंने स्क्रीन पे दे दिया है, वहाँ से आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर हम इस तरह से लाइन ड्रा कर लेंगे। तो ये लाइन स्ट्रेट रहेगी, ये आर्मोल से हमें जोड़नी है और ये वाली हम साइड में थोड़ा नीचे की तरफ जोड़ेंगे। अभी ये वाली जो हमारी डार्ट है ये वन इंच की रहेगी, तो हाफ हाफ इंच दोनों साइड में मार्क कर लेंगे। तो ये हमारी वन इंच की रेडी हो जाएगी। और अभी यहाँ पर हम इसको इस तरह से जोड़ेंगे। और बाकी की जो तीन डार्ट है वो हमारी हाफ इंच की रहेगी, तो दोनों साइड में से पाव पाव इंच की इस तरह से लाइंस ड्रॉ करनी है। तो इस तरह से बहुत ही इजी तरीके से डार्ट के निशान हमने लगा लिए हैं। अभी हम इसकी कटिंग करेंगे। तो इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। यहाँ पे जॉइंट है तो इसको हम सेपरेट कर लेंगे। आप यहाँ पर खुली साइड से भी कटिंग कर सकते हैं फ्रंट पार्ट की। तो इस तरह से ये योक पट्टी के दो पार्ट्स है। तो इस तरह से फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई है। अभी हमें इसको ओपन करके रखना है। अब यहाँ पर इसको हम इसके ऊपर उल्टा रख लेंगे और यहाँ पर हम इसको अच्छे से टैप कर लेंगे, जिससे कि ये जो डार्ट के निशान हैं वो दूसरी साइड में भी आ जाएंगे। अब इसको ओपन करेंगे। अभी ये जो निशान आ गए हैं इनको हम डार्क कर लेंगे।
तो इस तरह से फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई है। अभी हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है। यहाँ पर ये इसकी ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। और इस फोर फोल्ड की जो विड्थ है वो हमने नाइन इंच की ली है। जितना आपका आर्म होल है उससे तीन इंच ज़्यादा लेना है, ढाई से तीन इंच ज़्यादा लेना है। तो हमने आर्म होल सिक्स इंच का लिया था तो हमने नाइन इंच विड्थ ली है और लेंथ भी हमने नाइन इंच ली है। लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं स्लीव्स की। अभी ये जो ओपन साइड है यहाँ से हम थ्री इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ पर हम इसको तिरछा जोड़ेंगे। अभी हम इसको मेजर करेंगे और इसके सेंटर पर एक निशान लगा लेंगे। उसके बाद हाफ इंच ऊपर की तरफ मार्क करना है और हाफ इंच नीचे की तरफ मार्क करना है और यहाँ से हम इस तरह से इसको शेप दे देंगे। ये हमारा बैक का आर्महोल है और ये जो अंदर की तरफ है ये हमारा फ्रंट का आर्महोल है। इस तरह से अभी हमें स्लीव्स का बॉटम लेना है तो स्लीव्स का बॉटम मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी हमें कटिंग करनी है। सबसे पहले बैक आर्म होल कट करेंगे। यहाँ पर छोटा सा कट लगा लेंगे। उसके बाद स्लीव्स को ओपन करके रखेंगे और फ्रंट आर्म होल की कटिंग करेंगे। तो इस तरह से हमने दोनों साइड के लिए स्लीव्स की कटिंग कर ली है। तो अभी मेन फैब्रिक को हमने इस तरह से डबल में रखा है। यहाँ पर ये इसकी ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। अभी बैक का पार्ट हम इसके ऊपर रखेंगे तो फोल्ड साइड के ऊपर हमें फोल्ड साइड ही रखनी है, बैक पार्ट की, इस बात का ध्यान देना है। और यहाँ पर हम पिंस लगा लेंगे। उसके बाद फ्रंट पार्ट को भी हम इसके ऊपर रख लेंगे और यहाँ पर भी हम पिन लगा लेंगे। अभी ये जो योक पट्टी है इसको भी हम यहाँ पर रख लेंगे और यहाँ पर भी हम पिन लगा लेंगे। उसके बाद स्लीव्स को भी हम इसके ऊपर रखेंगे तो जो बॉर्डर वाली साइड है उसी के साइड से हम स्लीव्स को रखेंगे। तो यहाँ पर स्लीव्स को हमें हमेशा ओपन करके ही रखना है, इस बात का ध्यान देना है। उसके बाद हमें इसकी इसी शेप में कटिंग कर लेनी है सारे पार्ट्स की। तो हमने कटिंग कर ली है।
तो ये देखिए बैक का पार्ट है और ये फ्रंट का पार्ट है और ये स्लीव्स है। तो अभी सबसे पहले बैक पार्ट को ओपन करेंगे और इसके ऊपर देखिए लाइनिंग को हमें रख लेना है। तो मेन फैब्रिक और लाइनिंग दोनों को हमें अटैच करना है। तो इस तरह से इसके ऊपर रख लेंगे और इसको हम स्टिच कर लेंगे सभी साइड से और अटैच कर लेंगे। उसके बाद फ्रंट पार्ट के भी सारे पार्ट्स को अलग-अलग कर लेना है और इसके ऊपर लाइनिंग को रख लेना है इस तरह से और इनको भी हमें अटैच करना है। तो यहाँ पर उल्टा सीधा अच्छे से देख लेना है, उसके बाद ही लाइनिंग को इसके ऊपर रखना है और इसको स्टिच कर लेना है। इस तरह से सारे पार्ट्स को हमें सबसे पहले अटैच कर लेना है। उसके बाद जिस तरह से सिंपल ब्लाउज स्टिच करते हैं उसी तरह से इसको स्टिच कर लेना है। स्लीव्स को भी हम सबसे पहले अटैच करके स्टिच करेंगे।